हेलो दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel Desi Nuskhe में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज अपनी इस वीडियो में मैं आपको एक हर्बल रिफ़िल तैयार करने का प्रोसेस बताऊंगा, जिसका यूज़ करके आप अपने घर के मच्छरों को बाहर भगा सकते हैं। साथ ही साथ ये मच्छरों को भगाने के अलावा जो दूसरे कीट्स होते हैं जो लाइट के आसपास आपको उड़ते हुए दिखाई देते हैं, ये उनको भगाने के लिए भी काफ़ी लाभदायक है। फ्रेंड्स, मच्छर के काटने से हर साल हमारे देश में बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो जाती है। इसके प्रकोप से बचने के लिए मार्केट में अलग-अलग तरह की कोइल्स मौजूद हैं और डिफरेंट तरह की रिपेल्स या रेपेलेंट मौजूद हैं, जिनको हम यूज़ करके मच्छरों से निजात पाते हैं। दोस्तों, ऐसा माना गया है, बल्कि एक रिसर्च में ये प्रूफ हो चुका है कि एक मॉस्किटो कोइल अगर हम अपने रूम में जलाकर रखते हैं तो उसका इतना ज़्यादा नुकसान हमारे फेफड़ों पर होता है कि जैसे हमने एक पैकेट सिगरेट से भी ज़्यादा सिगरेट पी ली हो या हमने उससे ज़्यादा बीड़ियाँ पी ली हों। जितना नुकसान हमें एक पैकेट या दो पैकेट सिगरेट पीने से होता है, उतना ही नुकसान हमारे फेफड़ों को एक मॉस्किटो कोइल के जलाने से हमारे फेफड़ों को नुकसान होता है। ठीक है, इसी तरीके से जो हम और दूसरे ऑल आउट या हम और रिफ़िल का यूज़ करते हैं, ये एक्सपेंसिव भी होते हैं और हमारे शरीर के लिए, हमारे गले, फेफड़ों और हमारे नाक के लिए काफ़ी नुकसानदेह होते हैं। आज मैं आपको एक हर्बल रिफ़िल बनाने का प्रोसेस बताऊंगा, जिसका यूज़ करके आप मच्छरों को भी भगाएंगे और इसका किसी भी तरीके का कोई भी नुकसान हमारे शरीर के लिए नहीं है। ठीक है फ्रेंड, इसको बनाने के लिए आपको सिर्फ तीन चार चीज़ों की, छोटी-छोटी चीज़ों की ज़रूरत होगी। उसका यूज़ करके आप बिल्कुल मच्छरों से निजात पा सकते हैं। फ्रेंड्स, इन हर्बल आयुर्वेदिक रिफ़िल को तैयार करने के लिए आपको सबसे पहली जो चीज़ चाहिए होगी वो है कपूर। कपूर केक आप कहीं से भी जो पूजा वगैरह में यूज़ होती है उस कपूर को आप ख़रीद कर ले आएँ। दूसरे नंबर पर जो हमें इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होगी वो है नीम का तेल। तीसरे नंबर पर हमें एक तेल की और ज़रूरत होगी, क्योंकि नीम के तेल में थोड़ी सी गंध आती है, उससे बचने के लिए हम इसमें यूज़ करेंगे जो रोगन बादाम होता है या जो बादाम का तेल होता है वो। इन तीनों चीज़ों का यूज़ करके आप अपने घर पर इस हर्बल रिफ़िल को तैयार कर सकते हैं। इसका आप तीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। या तो आप किसी एम्प्टी जो रेपेलेंट होता है उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हैं, या आप इसका दिया जलाकर भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप किसी खुले जगह पर सो रहे हैं जहां पर आप ना तो दिया जला सकते हैं और ना ही रेपेलेंट का यूज़ कर सकते हैं, तो आप इसको अपने शरीर पर, अपनी त्वचा पर लगाकर भी अगर सोएंगे तो भी मच्छर आपके पास तक नहीं आएंगे। और वो लिक्विड या वो जो नुस्खा हम बनाएंगे उसको आप अपनी स्किन पर अप्लाई करेंगे, then definitely वो आपकी स्किन के लिए भी काफ़ी लाभदायक है।
इसको बनाने का प्रोसेस क्या है दोस्तों, उसको अच्छे से समझना है। आपको मार्केट से जो कपूर केक आती हैं उनको लेके आना है। अगर छोटी-छोटी कपूर केक हैं तो आपको पाँच से छः कपूर केक यूज़ करनी है और अगर बड़ी कपूर केक आपके पास में है तो आप दो या तीन मैक्सिमम कपूर का यूज़ करें, ठीक है। इन कपूर को फ्रेंड आप अच्छे से मसल लें, यानी कि उनको पीस लें। फ्रेंड मैं आपको जो एम्प्टी रेपेलेंट होता है उसको फिल करने का तरीका बता रहा हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग इस मिक्सचर को बनाकर रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं और उसको अपने हाथों पर भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको तीन कपूर केक लेनी है और उसमें फिर आपको लगभग 50 एम एल नीम का तेल डालना है, ठीक है। नीम का तेल 50 एम एल अगर आप डाल रहे हैं तो लगभग उसमें 10 एम एल आप बादाम का तेल ऐड करें। इन दोनों को ऐड करने के बाद में इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को, कपूर के चूर्ण जो हमने बनाया है और नीम का तेल और जो तीसरा इंग्रेडिएंट है बादाम का तेल, इन तीनों को मिक्स करके आप किसी भी एम्प्टी रिपेलेंट या जो रिफ़िल होती है उसमें भरकर आप इसको अपने पलक पर लगा दें, ठीक है। इसका दोस्तों खर्चा भी जो ऑल आउट होती है उससे कम आता है और ये आपको किसी भी तरीके का कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा। अगर आप इसको अपने हाथों पर या अपने चेहरे पर लगाना चाहते हैं तो आप थोड़ी कम क्वांटिटी में इस लिक्विड को तैयार कर लें और इसको अपनी स्किन पर रात को लगाकर सो जाएं। या तीसरे नंबर पर आप इस मिक्सचर को दिए के फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसको जलाकर, जिस तरीके से हम दिया जलाते हैं, इस लिक्विड को आप दिए में डालें और ऊपर से फिर उसमें लोम को आप जलाकर छोड़ दें। एक या दो घंटे तक उसको जला रहने दें, उसके बाद में आप दिए को बंद कर दें, ठीक है। नीम के तेल की कॉस्ट दोस्तों लगभग सत्तर रुपये के आसपास होती है और उसी तरीके से रोगन बादाम की कीमत भी उतनी ही होती है। तो ये आपका टोटल जो प्रोसेस यानी कि ये हर्बल आयुर्वेदिक जो हमारा रिपेलेंट तैयार होगा, इसकी कॉस्ट एक ऑल आउट की कॉस्ट से बहुत कम बैठती है, क्योंकि ऑल आउट यूज़ करने के बाद में फ्रेंड आप उसका यूज़ चार से पाँच दिनों तक ही करते हैं और उसकी कॉस्ट भी लगभग सेवेंटी रुपीज़ के आसपास होती है। तो ये एक चीप या सस्ता तरीका है और एक आयुर्वेदिक तरीका है। इससे आपके शरीर को भी फ़ायदा होगा, साथ ही साथ ये आपके कुछ पैसे भी ज़रूर बचाएगा। तो आप इसका यूज़ करें, डेफिनेटली आपको मच्छरों के साथ साथ जो दूसरे कीट होते हैं, जो ख़तरनाक कीट होते हैं, उनसे भी आपको छुटकारा मिलेगा, ठीक है दोस्तों। इसके रिगार्डिंग अगर कोई भी बात आपको पूछनी हो या कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। और हमारी इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी फ्रेंड्स और हमारे फैमिली मेम्बर्स इसका बेनिफिट उठा सकें। Thank you for watching, take care.